तो दोस्तों आप लोगों ने इस तरह के फोटो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देखे ही होंगे तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ तो आप भी इस तरह के विंग्स वाले अपने नाम के 3D फोटो को कैसे बना सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो आपको एक आप को डाउनलोड कर लेना है इस आप का नाम है विंग्ग ये आप आपको प्ले स्टोर या और पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा तो इसको मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो उसके बाद आपको इस आप को ओपन करना है उसके बाद इस आप को ओपन हो जाने के बाद आपको यहां कोने पर आप्स का एक आप्शन मिलेगा आपको उस पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको यहां पर स्क्रॉल डाउन करना है और फिर image generator वाले option पे click कर देना है तो अब आपको इस तरह के wing वाले 3D photo को बनाने के लिए prompts चाहिए तो ये prompts आपको मेरी वीडियो के description में मिल जाएंगे आपको वहाँ से copy करके यहाँ पर paste कर देना है उसके बाद अब आपको इस prompts में कुछ changes करने है तो अगर आप लड़की हो तो यहाँ पर girls और अगर आप boys हो तो यहाँ पर boys ही लिखे रहने देना है उसके बाद आपको नीचे scroll करना है और यहाँ पर your name वाले जगह पर अपने नाम को लिख देना है तो example के लिए मैं यहाँ पर अंश नाम को लिख दे रहा हूँ और editing वीडियो देखने के लिए तो कुछ देर loading लेने के बाद यहाँ पर यह चार image बनकर तयार हो जाएगी तो आपको इसमें से जो भी photo अच्छी लगे आपको उसे डाउनलोड कर लेना है तो photo को डाउनलोड करने के लिए आपको इस 3 dot पर क्लिक करना है और फिर download वाले icon पर आपको क्लिक कर देना है तो यह photo आपके gallery में save हो जाएगी तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो मिलते हैं किसी और नई वीडियो में